इलाबाद हाइकोट ने डाक्यूमेंटरी फिल्म इंडिया फूलिद द फ्यूस के प्रसारन पर रोक लगा दी है और अलजजीरा मीडिया नेटवर्क न्यूट चानल दोहा कतर को नोटिस जारी किया है। कोट ने भारत सरकार वराज्य सरकार को आदेश का पालन कराती हुए सामाजिक सोहार्द कायम रखने वराज्य हितों की सुरक्षा के कदम उठाने का निर्देश दिया है। कोट ने सभी विपक्षियों से याचिका पर जवाब मांगा है। याचिका की अगली सुनवाई 6 जुलाई को होगी। यहाँ आदेश न्यायमूर्थी अश्वनी कुमार मिश्रु तथा न्यायमूर्थी आशुतोष श्रीवास्तव की खनपीट ने सुधीर कुमार की जनहित याचिका पर दिया है। याचिका पर अधिवक्ता के मत्रिपाठी, राज्य सरकार के अपर महाधिवक्ता वब भारत सरकार के अधिवक्ता ने बहस की याचिका कहना है कि 2015 में भारत में 5 साल के लिए अलजजीरा चैनल प्रसारण पर रोक लगी थी चैनल ने इस फिल्म की प्रसारंग की घोशना की है यदि अनुमती दी गई तो इससे देश की कानून व्यवस्था प्रभावित होगी धार में कुन माद वघ्रिना फैलेगी और देश के पंथनिर पेक्षता का ताना बाना नश्थ होगा लोक शांती भंग होगी इस फिल्म में मुसलिन समाज का पोलराईजेशन होगा फिल्म सच से काफी दूर है और मंगणंत कथानक पर आधारित है कोट ने कहा सम्विधान का अनुच्छेद 19 अभिव्यक्ती की स्वतंतरता देता है यह मौलिक अधिकार है किन्तु यह अनियंतरित नहीं है सरकार को अनुच्छेद 19 अभिव्यक्ती की स्वतंतरता को नियंतरित करने का अधिकार है इस फिल्म से सामाजिक सौहार्द्र बिगड़ेगा इसलिए फिल्म का परीक्षन वविचार होने तक इसकी प्रसारन पर रोक लगाई जाए कोट ने केंद्र वराज्य सरकार को आदेश का पालन कर सौरक्षा कदम उठाने का निर्देश दिया है